दोस्तों, इस Video में हम बात करेंगे किचन में कौन सा बास्केट यूज करना चाहिए, 202 grade का बास्केट, 304 grade का बास्केट या टेंडम बॉक्स। इस टॉपिक को कवर करने के लिए कुछ पॉइंट्स को जानना बेहद जरूरी है। नंबर वन, 202 और 304 grade वाले बास्केट का बेसिक डिफरेंस क्या है? नंबर टू, 202 और 304 स्टेनलेस स्टील की प्रॉपर्टी क्या है? नंबर थ्री, 202 और 304 grade की बास्केट की पहचान कैसे करें? नंबर फोर, 202 और 304 grade वाले बास्केट में कौन सा साइज अवेलेबल है? नंबर फाइव, प्राइस डिफरेंस क्या है? नंबर सिक्स, कितने दिनों की वारंटी होती है? और अंत में बात करेंगे एसएस बास्केट और टेंडम बॉक्स में कौन सा बास्केट आपके किचन के लिए परफेक्ट होगा। नंबर वन, 202 और 304 grade वाले बास्केट का बेसिक डिफरेंस क्या है? दोस्तों, किचन्स में यूज करने के लिए बहुत तरह के कंपनी बास्केट बनाती है, जिसमें दो तरह के स्टील का यूज किया जाता है, 202 grade और 304 grade. 202 grade वाले स्टील में कुछ ही दिनों में जंग लगना शुरू हो जाता है, जबकि 304 grade वाले बास्केट में जंग नहीं लगता। 304 grade के बास्केट और 202 grade के बास्केट से ज़्यादा टिकाऊ होता है। नंबर टू, 202 और 304 स्टेनलेस स्टील की प्रॉपर्टी क्या है? 202 grade वाले स्टील में मैग्नेटिक कंटेंट 7.5 अप टू 10% होता है, जबकि 304 grade वाले स्टील में मैग्नेटिक कंटेंट 2% होता है। 202 grade वाले स्टील में मैग्नीशियम की मात्रा अधिक होती है, जबकि निकल्स की मात्रा कम होती है। 304 grade वाले बास्केट में क्रोमियम की मात्रा 10 से 20% होती है, जबकि निकल्स की मात्रा 8 से 10% तक होती है। नंबर थ्री, 202 और 304 grade वाले बास्केट को कैसे पहचान सकते हैं? दोस्तों, जब भी आप किचन्स के लिए कोई बास्केट बाय करते हैं तो बास्केट के कवर में ही लिखा होता है कि ये बास्केट 202 grade का है और ये बास्केट 204 grade का है। इस तरह से जान सकते हैं। नहीं तो आप लोगों को हार्डवेयर के शॉप में ग्रेड टेस्टर नाम का एक छोटा सा बोतल मिलेगा, जिसका उपयोग ग्रेड को चेक करने के लिए किया जाता है। इसका एक बूंद स्टील पर डाले, अगर बूंद का कलर चेंज ना हो तो ये 304 grade का बास्केट है। अगर बूंद का कलर चेंज होकर ऑरेंज हो जाता है तो ये बास्केट आप लोगों को 202 grade का बास्केट है। और इस तरीका से आप अपने किचन के बास्केट को चेक कर पाएंगे। नंबर फोर, 202 और 304 grade वाले बास्केट में कौन-कौन से साइजेस आते हैं?
202 grade का बास्केट हो या 304 grade का बास्केट हो, दोनों का साइज लगभग बराबर होता है। इसका हाइट 4 इंच, 6 इंच, 8 इंच होता है और इसका डेप्थ 20 इंच, 22 इंच, 24 इंच होता है। इसका लेंथ 15 इंच, 17 इंच, 19 इंच, 21 इंच और 23 इंच तक होता है। इसमें आप लोगों को बहुत तरह के वैरायटी के बास्केट मिल जाते हैं, जैसे cutlery, cup and saucer, plain basket, बोतल पुल आउट, it's etcetera. Number five, बात करते हैं प्राइस डिफरेंस। 202 grade के बास्केट का प्राइस लगभग ग्यारह सौ रुपये से छब्बीस सौ रुपये तक होता है, जबकि 304 grade वाले बास्केट का प्राइस उन्नीस सौ रुपये से पैंतीस सौ रुपये तक मिलेगा। बात करते हैं इसकी वारंटी। 202 grade वाले बास्केट में कोई वारंटी नहीं मिलता है, जबकि 304 grade वाले बास्केट में एक से पाँच साल का वारंटी मिलता है। डिपेंड करता है आप किस कंपनी का बास्केट को खरीदते हैं। अब बात करते हैं एसएस बास्केट और टेंडम बॉक्स की फिनिशिंग डिफरेंस। टेंडम बास्केट की फिनिशिंग किचन में एसएस बास्केट से काफ़ी स्मूथ होता है और स्टाइल्स और प्रीमियम क्वालिटी भी दिखता है। टेंडम बॉक्स की प्राइस रेट लगभग उनतीस सौ रुपये से सात हज़ार रुपये तक की होती है और इसकी वारंटी लगभग पाँच साल से दस साल तक होती है। दोस्तों, आप लोगों का बजट अच्छा है तो ज़रूर अपने किचन में टेंडम बॉक्स लगाएं और 304 grade के बास्केट को यूज करें। दोस्तों, मैं इसी तरह के फर्नीचर्स के रिलेटेड वीडियो लेके आते रहता हूं। आप लोगों को वीडियो वाकई पसंद आता है तो एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ। जय हिंद, वंदे मातरम।